Amitabh Bachchan को जल्द ही dadasaheb phalke award से नवाजा जाएगा। उन्हें इससे पहले भी कई बड़े पुरस्कारों से नवाजा जा चुका है, जिनमें पद्म विभूषण और पद्मश्री जैसे सम्मानों से नवाजे जा चुके हैं अमिताभ बच्चन। अमिताभ बच्चन को साल 1984 में पद्मश्री, साल 2001 में पद्म भूषण और साल 2015 में पद्म विभूषण से नवाजा जा चुका है। अपने बेहतरीन अभिनय के लिए अमिताभ को 4 बार नेशनल अवार्ड से भी नवाजा जा चुका है। उन्हें साल 1990 में अपनी फिल्म अग्निपथ के लिए पहली बार बेस्ट एक्टर का नेशनल अवार्ड मिला था। इसके बाद उन्हें साल 2005 में आई फिल्म ब्लैक के लिए नेशनल अवार्ड से नवाजा गया। साल 2009 में पा और साल 2015 में पीकू के लिए भी उन्हें बेस्ट एक्टर का नेशनल अवार्ड दिया गया। इसके अलावा उन्हें 12 फिल्म फेयर पुरस्कार भी मिल चुके हैं। इतना ही नहीं, उनके नाम सबसे ज़्यादा बार सर्वश्रेष्ठ अभिनेता फिल्म फेयर अवार्ड का रिकॉर्ड है। अमिताभ बच्चन ने एक्टिंग के अलावा प्लेबैक सिंगर, फिल्म निर्माता और टीवी प्रेजेंटेटर के रोल में भी हाथ आजमाया है। इतना ही नहीं, उन्होंने इन रोल में बहुत ज़्यादा ख्याति कमाई है। अमिताभ बच्चन 1984 से 1987 तक लोकसभा के सदस्य भी रहे हैं। अमिताभ बच्चन करीब 5 दशकों से सिनेमा के जरिए दर्शकों का मनोरंजन करते आ रहे हैं। उन्होंने साल 1969 में फिल्म इंडस्ट्री में डेब्यू किया था। उन्हें बड़े पर्दे पर पहचान साल 1971 में आई फिल्म आनंद से मिली। इस फिल्म में उनके साथ राजेश खन्ना अहम भूमिका में थे।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.